अगर आपका डो परफेक्ट तैयार हुआ है तो ये देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से उठ जाती है और बेलने में भी कोई दिक्कत नहीं आती है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं missi roti. Missi roti लगभग सभी की फेवरेट होती है। जब भी हम कभी बाहर जाते हैं रेस्टोरेंट में खाना खाने तो missi roti जरूर ही मंगाते हैं। तो क्यों ना इसको आज हम घर पे ही बनाएं। आज हम इसको बनाएंगे बिना प्याज के। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो आप चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं missi roti बनाना। missi roti बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1.5 कप बेसन। सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में हम डालेंगे बेसन। ये 1 कप मैंने बेसन लिया, साथ में आधा कप। अब इसमें मैं मिलाऊंगी लगभग आधा कप आटा। ये नॉर्मल आटा है, इसको हम इसी में मिलाएंगे। अब साथ में इसमें मैं डालूंगी नमक स्वादानुसार, लाल मिर्ची भी हम स्वादानुसार ही डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी घी। 1 टेबल स्पून घी मैंने लिया है, ये मेल्टेड घी है। साथ में इसमें मैं मिलाऊंगी हरी मिर्ची। ये 2 बारीक हरी मिर्ची काट कर मैंने ली है। और इसी के साथ मैं मिलाऊंगी कसूरी मेथी। ये 1 टीस्पून मैंने कसूरी मेथी ली है। इसको हाथों से इस तरह से हम थोड़ा सा क्रश करेंगे। इस तरह से क्रश करते हुए इसको हम डालेंगे, इससे खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। अब इन सभी को हम हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें जो हमने मोयन और मसाले डाले हैं वो सभी अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। इस तरह से हाथों से रगड़ते हुए हमें इसको मिक्स करना है। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका डो तैयार करेंगे। पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। ये देखिए डो तैयार हो गया है। बेसन थोड़ा सा स्टिकी होता है, इसलिए हाथों पे इस तरह से चिपकता है। इसको हम थोड़ा सा स्पून की हेल्प से उतार लेंगे। ये देखिए टाइट डो बनके तैयार हो गया है। अब हम हाथों पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और इसको इस तरह से चारों तरफ से लगाकर इसको 5 मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। लगभग 5 मिनट हो गए हैं, हम डो को चेक कर लेते हैं।
ये देखिए अच्छा डो बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसमें लास्ट में मिलाऊंगी आधा टीस्पून जितना चाट मसाला। ये हम लास्ट में मिलाएंगे और अब इसको हम लगभग 2-3 मिनट के लिए अच्छे से इस तरह से मथेंगे। ये देखिए डो अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसमें से थोड़ा सा पेड़ा लेंगे, थोड़ा सा हम प्लेटफॉर्म पे ऑयल ग्रीस करेंगे। इस तरह से दबाते हुए इसको हम बेलने से बेलेंगे। इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं बेलना होता है, missi roti थोड़ी सी मोटी ही होती है। ये देखिए इसको मैंने बना के तैयार कर लिया है, ये थोड़ी सी मोटी ही है। इसको अब हम एक प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से पहले दूसरी missi roti भी तैयार करेंगे। अगर आपका डो परफेक्ट तैयार हुआ है तो ये देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से उठ जाती है और बेलने में भी कोई दिक्कत नहीं आती है। ये देखिए ये मैंने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और इसको बनाते हैं। missi roti को आज हम बिल्कुल तंदूर स्टाइल में बनाएंगे। इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई को रख दिया है। कढ़ाई गर्म हो गई है। ये जो हमने रोटी बनाई थी इसको इस तरह से हम कढ़ाई के ऊपर चिपका देंगे। इसी तरह से मैं दूसरी रोटी को भी चिपका दूंगी और अब इसको मीडियम फ्लेम पे हम एक साइड से पकने देंगे, उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए रोटी में थोड़े थोड़े से बबल्स आने लग गए हैं, मतलब ये नीचे से सिकने लगी है। अभी हम इसको थोड़ा सा और सिकने देंगे, फिर हम इसको इस तरह से धीरे धीरे मूव करेंगे। ये एक साइड से सिक गई है, इसको हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये बहुत ही अच्छी सिक गई है। इसी तरह से हम टर्न करेंगे दूसरी वाली को भी। ये देखिए ये भी बहुत अच्छे से सिक गई है। अब दूसरी साइड से भी हम इसी तरह से इसको सिकने देंगे। इसको हम दूसरी साइड से भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए दूसरी साइड से भी सिक गई है, दोनों ही सिक गई है। अब मैं कढ़ाई को साइड में रख दूंगी और इस तरह से गैस पे हम ऐसा स्टैंड रखेंगे और ये जो missi roti हमने बनाई है उसको सेकेंगे। हमें इसको मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है, ज़्यादा तेज गैस पे हम इसको नहीं सेकेंगे। इसको आज हम बिल्कुल तंदूर स्टाइल में बना रहे हैं। ये देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छे से सेक गई है। इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरह से दूसरी रोटी को भी मैं इसी तरह सेकूंगी। ये देखिए रोटी को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको हम इस तरह से एक कपड़े पे लेंगे और इस पे लगाएंगे बहुत सारा घी।
बाकी बची हुई आटे की भी मैं इसी तरह से रोटियां बना के तैयार कर लूंगी। ये देखिए, सभी missi roti को बनाकर मैंने तैयार कर दिया है। अब इसी मेथड में मैं इनके ऊपर भी घी लगा लूंगी। ये देखिए, सभी missi roti के ऊपर मैंने अच्छे से घी लगा लिया है। ये बिल्कुल बाजार जैसी बनी है, देखने में भी बहुत सुंदर है और खाने में भी ये बहुत टेस्टी बनी है। आप इसको दाल, पनीर या किसी भी सब्जी के साथ खा सकते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.